Hello everyone, welcome back to GK today. मेरा नाम है रजनी और आज हम डिस्कस करेंगे किसानों की कर्ज माफ़ी पर समाज पर क्या असर पड़ रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा नया टॉपिक। Uttar Pradesh समेत कई राज्यों में चुनावी माहौल है और वोटर्स को लुभाने के लिए कई राजनीतिक पार्टियां कृषि ऋण माफ़ी की घोषणा कर चुकी है। लोन माफ़ी को अक्सर राजनीतिक पार्टियां अपने लाभ के लिए इस्तेमाल करती हैं। तो आज इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है और इसका समाज पर और अर्थव्यवस्था पर कैसा असर होता है। कृषि ऋण माफ़ी किसानों की सहायता के लिए राज्यों द्वारा घोषित की जाती है। वैसे तो भारत में खेती को फायदे का काम नहीं माना जाता है, फिर भी बहुत बड़ी जनसंख्या अपनी आजीविका के लिए खेती पर निर्भर है। ऐसे में कई बार खराब मानसून या प्राकृतिक आपदा की वजह से किसान ऋण चुकाने में असमर्थ हो जाते हैं। ऐसी स्थिति में कई बार राज्य या केंद्र सरकारें किसानों को राहत देने के लिए या तो ऋण की मात्रा में कमी कर देती है या पूर्ण छूट दे देती है। ऐसे में केंद्र या राज्य किसानों के बदले में खुद बैंकों को लोन चुकाते हैं। यूं तो ये योजना सिर्फ गंभीर परिस्थितियों के लिए है, लेकिन पिछले 15 से 20 सालों में ऐसी योजना की घोषणा लगभग हर चुनाव के समय होती है। ये एक तरह से भारत में कृषि क्षेत्र के संकट को दर्शाता है। हालांकि वर्तमान समय में इस प्रकार की मांगे कोविड नाइन्टीन के कारण आजीविका के नुकसान के मद्देनज़र जरूरी लगती है। फिर भी इस तरह की ऋण माफी योजनाओं का सबसे बुरा असर बैंकिंग प्रणाली पर पड़ता है। इतिहास की बात करें तो मध्यकालीन भारत में किसानों को ऋण देने का पहला दर्ज उदाहरण मोहम्मद बिन तुगलक के शासन में मिलता है। हालांकि बाद में इन ऋणों को माफ़ कर दिया था, लेकिन आज़ादी के बाद भारत में केवल दो बार 1990 और 2008 में राष्ट्रीय स्तर पर ऋण माफ़ी कार्यक्रम हुए हैं। वर्ष 1990 में की गई कृषि ऋण माफ़ी से सरकारी खजाने पर 10,000 करोड़ रुपए का भार पड़ा था। वर्ष 2008 में यूपीए सरकार द्वारा लागू की गई कृषि ऋण माफ़ी में 71,680 करोड़ रुपए का भार था। लेकिन 2008 के बाद से इस तरह की योजनाएं नियमित रूप से विभिन्न राज्यों सरकारों द्वारा घोषित की जा रही है। भारत में 85% से किसानों के पास 1-2 हेक्टेयर से कम जमीन है और भारत में खेती मानसून पर अत्यधिक निर्भर है। ऐसे में खेती के लिए और दैनिक जीवन के खर्चों के लिए किसान परिवार ऋण पर आश्रित रहते हैं। अगर बारिश की कमी या किसी और कारण से फसल खराब होती है तो किसान कर्ज के जाल में फंस जाते हैं और इसके चलते किसानों की आत्महत्याओं में इजाफा होता है। इस तरह की समस्याओं से निपटने में ऋण माफ़ी कारगर साबित होती है, लेकिन इस तरह की योजनाओं के अपने नुकसान भी हैं। खेती से संबंधित समस्याओं के लिए यह सिर्फ एक अस्थायी समाधान है, लेकिन बार-बार ऐसा करने से भविष्य में एक नैतिक खतरा उत्पन्न होता है।
क्योंकि इससे कई बार ऐसा होता है कि जो किसान अपने कर्ज का भुगतान करने में समर्थ होते हैं, वह भी कर्ज माफ़ी की उम्मीद में इसका भुगतान नहीं करते हैं। कई बार कुछ किसान जरूरत न होने पर भी ऐसी योजना की उम्मीद में ऋण ले लेते हैं। इसका असर उन किसानों पर पड़ता है जिन्हें वास्तव में ऋण की जरूरत होती है। ऐसी योजनाओं के परिणाम स्वरूप बैंकिंग को होने वाले नुकसान के बाद बैंक कृषि क्षेत्र को अधिक कर्ज देने से हिचकिचेंगे। ऋण माफी किसानों के एक सीमित वर्ग को थोड़े से समय के लिए राहत तो प्रदान कर सकती है, लेकिन यह किसानों को कर्ज के जाल से बाहर नहीं निकाल पाती। स्थायी तौर पर किसानों की आय में सुधार ही उन्हें इस चक्र से बाहर निकाल सकने का एकमात्र तरीका है। सिंचाई क्षमता और कोल्ड स्टोरेज का निर्माण, फसल बीमा, कृषि बुनियादी ढांचे का निर्माण, तकनीक से उत्पादकता में सुधार और खुले व्यापार जैसे स्थायी समाधान किसानों के लिए बेहतर विकल्प साबित हो सकते हैं। यदि सरकारें चुनावी गणित को छोड़कर कृषि क्षेत्र में सुधारों को तत्परता से और ईमानदारी से लागू करती हैं तो कृषि संकट को बेहतर तरीके से हल किया जा सकता है।